उत्राखंड में नशे की रोक थाम के लिए पुलिस हर संभव प्रयास कर रही है और लगतार नशा कारोबारियों के साथ ही नशा तसकरों के खलाफ कारवाई की जा रही है इस इक्रम में जनपद उद्धम सिंग नगर के जस्पुर कोतवाली शेतर के अंतरगत सूत मिल तिराहे के पास पुलिस ने चैकिंग के दौरान दो तसकरों को दो किलो 700 ग्राम अवैद गांजे के साथ ग्रिफतार किया बता दे कि पुलिस के ग्रिफ्ट में खड़े दोनों आरोपी जमाल उद्धीन काशिपुर और नौशाद जनपद मुरादाबाद के पुढ़ानपुर का निवासी है जिनके पास से चैकिंग के दौरान अवैद गांजा बरामत किया गया महीं कोदवाल आशुतोष कुमार सिंग ने बताया कि उच अधिकारियों के आदेशों के बाद नशे के विरूद अभियान चलाय जा रहा है जिसके तहट पुलिस द्वारा दो नशे तसकरों को ग्रिफतार कर उनके खिलाफ NDPS Act के तहट मुकदमा दर्श किया गया जस्पुर से समाधा था प्रदीप श्रीवास्टफ की रिपोर्ट जनपद में नशे के विरूद अभियान चलाय जा रहा है जिसके अंतरगत कोतवाली जस्पुर छेतर में सूत्मिल तिरहय के पास से एक दो विक्तियों को अवैद गांजे के साथ गरफतार किया गया गांजा दो किलो साथ सो गिराम था और जिस संब्द में अंडीपियस के अंतरगत अभियोग पंजीगरत किया गया है एक जमाल दीन नाम का वेक्ति है और एक नौशाद है जो नौशाद है वो बुढ़ानपुर गाओं भगतपुर मुरादाबाद छेतर का रहने वाला है और दूसरा नौशाद वेक्ति है वो आईटेई थाना छेतरा अंतरगत निर्जा फाम का रहने वाला है इनके अपरादिक इत्यास के लिए हमें ने मुरादाबाद में रिपोर्ट भेजी गई है और S.C.R.B. और D.C.R.B. से भी इस बारे में पता किया जाए